हेलो फ्रेंज दिस इस यंग होस्ट रचीट पनाल आज हमारी वीडियो में हम बात करेंगे उस डॉग ब्रीट का जिसका नाम है इंगलिश टैफोर्ट शायरे बुल टेरियर इस वीडियो को मैं टोल फॉर्ट पॉर्ट्स में कवर करूंगा फर्स पॉइंट हिस्ट्री एंड ओरिजन से जनल अपेरेंज थर्ड पॉइंट क्या ही डोग आपके लिए पर्फेक्ट है या नहीं है और फॉर्ट पॉर्ट प्राइज अब बात करते हैं फर्स पर्ण की जो है इस डोग ब्रीट का ओरिजन है इंगलेंड से इस लोग ब्री इस बैटिंग स्पोर्च होते हैं उसमें पॉफ ज़्यादा पॉपॉलर रहा ऐस फैमिली डॉग इस डौक को और नमों से भी जाना जाता है स्टैफी और स्टैफ़ॉट जैसे नमों से भी इस डॉपको जाना जाता है अब बात करते हैं सेंगड पॉइट की जो जर्नल इसका बोडी स्ट्रेक्जर सोड होता है और मस्कुलर बोडी स्ट्रेक्चर हुता है इसका मत करते हैङ New प्रफेक्ट पाइट 646 में में पाथ करने हैं क्या इ裁का है अपके लिए नहीं है मैं कुछ पॉइंट्स बता हूँ जिस आप से आप देखना कि यह डोग आपके लिए परफेक्ट है या नहीं है सबसे में पॉइंट कि यह ज़दा एनरजेटिक डोग है तो इसको कम से कम आपको एक्सराइज कम से कम एक गंटे के एक्सराइज कराने जरूरी है अब बात करते हैं ग्रोमिंग की इसका शोट कोट होता है तो आप इसको मजब वीग में दो बार ब्रशिंग करो तो चल जाएगा कमसे कम होता है जादा तो आपकी तेसी ऑ गर सकते हो और मत में कमसे कम एक बार बेदी अब ये सारी बात में अपक्रवार बताता हूँ कि हर बच्चों के लिए अच्छा होता है जब आप उसको बच्पन से सोचल लेवल करो अब मैं बताता हूं कि इसकी जो एवरेज में जो रिव्यूज आए इस डोग के बारे में वो है मीडियम मतलब ही मीडियम है अच्छा भी है नहीं भी है तो एक मीडियम सेज पर रख सकत करने के बात करके लांच से का प्राइंड में इसका प्राइज में देंज करती से से और हमारी वीडियो को लाइव करें ताकि हमें और अच्छा लगता है अच्छी वीडियो बनानारे हूं भी है